हेलो फ्रेंड्स, कल AsaduddinOwaisi साहब 17 अक्टूबर रविवार को एतवार के दिन यानी कि संडे को दोपहर एक बजे मसूरी स्टेशन रोड मसूरी गाज़ियाबाद में शोषित वंचित समाज सम्मेलन को संबोधित करने के लिए आ रहे हैं। AsaduddinOwaisi साहब लगातार यूपी का दौरा कर रहे हैं और इसी क्रम में वो कल फिर 17 अक्टूबर को संडे के दिन एक बजे दोपहर में मसूरी स्टेशन मसूरी गाज़ियाबाद यूपी में फिर से दौरा कर रहे हैं ताकि वो शोषित वंचित समाज को संबोधित करें। और फिर ये AsaduddinOwaisi साहब उन्हीं इलाकों में ज़्यादातर दौरे कर रहे हैं जहां की मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है और मुसलमानों के अंदर जागरूकता पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और यह सब कुछ जो है आने वाले 2022 के विधानसभा इलेक्शन को देखते हुए किया जा रहा है। और इसके पीछे जो है इनके साथ जो लोग हैं वो भी काफ़ी मेहनत कर रहे हैं और लगता है कि AsaduddinOwaisi साहब ने पूरी तरीके से इरादा कर लिया है कि वो जो इन सौ सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़ा करेंगे उन सौ सीटों पर लगभग सब के सब जीत हासिल कर सकें, ताकि ताकि और भी लोगों को दिखा सकें कि AsaduddinOwaisi साहब की पार्टी AIMIM UP में किस तरीके से जीत हासिल करती है। और जीत हासिल करने के बाद सबसे बड़ा चैलेंज तो इनका ये होगा कि फिर ये आ, उन इलाकों में अपने काम को भी दिखा सकें। तो AsaduddinOwaisi साहब काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, इनके साथ जो लोग जुटे हुए हैं पार्टी के जो लोग, वो सारे लोग भी इनके साथ काफ़ी मेहनत कर रहे हैं यूपी के इलेक्शन को देखते हुए। तो इस तरीके से उम्मीद की जा रही है कि ओवैसी साहब जिन सौ सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़ा कर रहे हैं उनमें से ज़्यादातर सीटों पर इनकी जीत हासिल होगी, इसलिए कि मुसलमानों के अंदर अब बेदारी पैदा होती जा रही है। और फिर मुसलमानों के साथ जो शोषित वंचित समाज है वो भी AIMIM के साथ धीरे धीरे जुटते जा रहे हैं। इसलिए उन लोगों को भी एक उम्मीद है AsaduddinOwaisi साहब से कि ये हाँ, मज़लूम की आवाज़ उठाते हैं, शोषित वंचित समाज की आवाज़ उठाते हैं। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और 17 अक्टूबर याद रखें कि 17 अक्टूबर संडे को एक बजे एक बजे दोपहर में Masoori station road Masoori Ghaziabad UP में AsaduddinOwaisi साहब कल संबोधित करेंगे और इनकी एक सभा है, सम्मेलन है। Okay, thank you, bye bye.